मॉर्निंग, बताइए जरा क्या क्या हुआ है।
आ, अच्छा एक्शन हुआ है। अगर आप हम्म। देखें थोड़ा जिस समय हमारे बाजार बंद हो रहे थे हल्की नरमी या ऑलमोस्ट फ्लैट आपको अमेरिकी फ्यूचर्स ट्रेड करते हुए दिख रहे थे, तो उसके मुकाबले तो आपको डेफिनेटली बेहतर एक्शन होते हुए दिखा है। Dow की अगर आप बात करें तो लगातार तीसरे दिन आप Dow पर बढ़त देख रहे हैं। ये फील नहीं आ रहा है क्योंकि आ, इतनी बड़ी तेजी पिछले कुछ दिनों से नहीं आई है, बट लगातार तीसरे दिन Dow के पर आपने बढ़त देखी है। कल अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट पौने दो सौ पॉइंट ऊपर आपको Dow बंद होते दिखा, ऑलमोस्ट डेज हाई के आसपास आपको बंद होते दिखा, तो आधे परसेंट का उछाल Dow पर था। इससे ज्यादा आउट परफॉर्मेंस आपने ब्रॉडर मार्केट में देखी है। IT stocks काफी एक्टिव थे जिसकी वजह से नैस्डैक पर एक परसेंट की हमने तेजी आती हुई देखी है, स्पेशली Apple जहां पर आपने करीब डेढ़ परसेंट की तेजी बनती हुई देखी। Tesla का शेयर कल साढ़े चार परसेंट उछला है, तो इन शेयर्स की वजह से हमने देखा कि नैस्डैक को बढ़िया सहारा मिलते हुए दिखा है। ब्रॉडर मार्केट्स की बात करें तो S&P 500 भी अच्छे मूड में था, करीब 0.6 परसेंट की तेजी आपने S&P 500 में देखी है। 10 महीने की ऊंचाई पर अगस्त के बाद का हाईएस्ट लेवल आपको आते हुए दिखा है। इस साल की हाईएस्ट क्लोजिंग आपने आती हुई देखी है और 4300 के स्तर के बेहद करीब आपको S&P 500 पहुंचते हुए दिखा है। Russell 2000 कल स्मॉल कैप्स में थोड़ी मुनाफा वसूली देखी। Russell 2000 कल 0.4 परसेंट नीचे था, बट हम देख चुके हैं पिछले कुछ दिनों में बड़ी तेजी के बाद कल हल्की सी गिरावट यहां पर आती हुई दिखी। बट ओवरऑल अच्छे मूड में थे अमेरिकी बाजार, ज्यादातर सेक्टर्स ज्यादातर स्टॉक्स की तरफ से आपने पार्टिसिपेशन आते हुए देखा और दिग्गज IT का तो बाजार को सहारा था ही। कुछ और एक्शन जो वहां पर कल इंपॉर्टेंट हुआ है, साप्ताहिक बेरोजगारी के दावे आए थे। अब हम इस पर फोकस करना तो बंद कर चुके हैं, बट कल का आंकड़ा बढ़कर आया है, करीब अट्ठाईस हजार से आंकड़ा बढ़कर आया है। दो लाख अस्सी हजार साप्ताहिक बेरोजगारी दावे फाइल किए गए थे। ये अक्टूबर 2021 के बाद का सबसे हाईएस्ट लेवल आपको आते हुए दिखा है, तो करीब 20 महीने की ऊंचाई पर यह आंकड़ा आते हुए दिखा है। इसलिए इंपॉर्टेंट है इसे हाईलाइट करना क्योंकि लंबे समय बाद इतने ज्यादा साप्ताहिक बेरोजगारी के दावे आए हैं। तो एक चीज तो ये क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि रीसेंट टाइटनिंग का जो एक्शन है, जॉब मार्केट में अभी भी तेजी बनी हुई है, बट हमने देखा रिसेंटली अनएम्प्लॉयमेंट यूएस का बढ़कर आया था, उसका इंपैक्ट कहीं ना कहीं आपको जरूर दिख रहा है। तो बाजार हमेशा आशा देखता है कभी जब भी ऐसा खराब डेटा आए कि शायद फेड पर प्रेशर बने कि अगली बार रेट्स नहीं बढ़ाए, और इसलिए हमने देखा कि कल बॉन्ड यील्ड थोड़ी गिरकर आई है, 3.8 परसेंट की गिरकर अब 3.7 परसेंट पर आ गई है। 75 परसेंट लोग अभी मान रहे हैं कि अगले हफ्ते रेट्स नहीं बढ़ेंगे, बट इंपॉर्टेंट था क्योंकि लंबे समय बाद इतना ज्यादा आपका साप्ताहिक बेरोजगारी दावा आते हुए दिखा था यूएस से। अदरवाइज कोई और परेशानी नहीं थी बाजार में, बढ़िया एक्शन बढ़िया मूड में अमेरिकी बाजार कल आपको दिख रहे थे। यूरोप में आपने कल मिला जुला कारोबार देखा है और यूरोप में काफी इंटरेस्टिंग हुआ है। यूरोप अब टेक्निकली रिसेशन में आ चुका है, यानी कि इनका जो Q1 GDP का आंकड़ा है कैलेंडर ईयर 2023 की बात करें वो रिवाइज होके नेगेटिव 0.1 परसेंट पर आ गया है और ऑलरेडी पिछले साल की Q4 का जीडीपी आंकड़ा भी नेगेटिव 0.1 परसेंट था। तो अगर दो क्वार्टर्स में आप नेगेटिव ग्रोथ दिखाते हैं तो आप मंदी में माने जाते हैं। तो उस लिहाज से देखें तो यूरोप मंदी में आ चुका है, क्योंकि Q1 का जीडीपी आंकड़ा भी आपके लिए नेगेटिव 0.1 परसेंट रहा है। इकोनॉमिस्ट का मानना है कि आगे जाकर भी सिचुएशन ज्यादा सुधरने वाली नहीं है। वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ग्रोथ स्लो डाउन आपको यूरोप में दिखेगा। ऑलरेडी हमने देखा था कि जर्मनी रिसेशन में आ गया है, यूरोप की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, तो उसकी वजह से हम देख रहे हैं कि यहां पर आपको प्रेशर बनते हुए दिख रहा है। तो डेवलपमेंट है, टेक्निकली रिसेशन में आया है, अब रहेगा नहीं रहेगा वो अलग बात है, बट कल ये इंपॉर्टेंट चीज होते हुए आपने जरूर देखी है। कमोडिटी बाजार भारी उठापटक आपने कल यहां पर देखा है। डॉलर इंडेक्स पर गिरावट आई है, ढाई हफ्ते के निचले स्तर पर आ गया है, 103.50 पर डॉलर इंडेक्स है। आ, उसके सामने आपने देखा कच्चा तेल ये कल करीब दो परसेंट लुढ़क कर आया, क्योंकि पहले एक खबर आ रही थी कि यूएस और ईरान के बीच में जो न्यूक्लियर डील थी वो अब क्लियर हो चुकी है। तो बाजार ने माना कि ये डील क्योंकि क्लियर हो चुकी है तो इसलिए ईरान का सप्लाई आपके लिए आ जाएगा। तीन परसेंट, तीन डॉलर कल तेल लुढ़का, पर फिर व्हाइट हाउस ने कहा कि ये सच नहीं है, खबर का खंडन किया, जिसके बाद तेल थोड़ा रिकवर हो, बट ओवरऑल थोड़ा प्रेशर वहां पर दिखा है। आ, सोना कल बीस डॉलर उछल कर आया है, उस पर रखिएगा नजर। बेस मेटल्स में कुछ ज्यादा एक्शन नहीं है। एग्री कमोडिटीज में आप बड़ा एक्शन देख रहे हैं। रोबस्टा कॉफी लाइफ हाई पर है, रॉ शुगर में भी आपने रिबाउंड देखा है, तो एग्री कमोडिटीज में आज थोड़ा एक्शन आपको बनते हुए दिख सकता है, बट ओवरऑल ठीक ठाक मूड में है ग्लोबल बाजार।
ओके, तो ठीक ठाक संकेत बनते हुए दिखाई दे रहे हैं और हमारे मार्केट्स के लिए ये महत्वपूर्ण होंगे क्योंकि कुछ क्यूज यहाँ से भी मार्केट लेते हुए नजर आएंगे। धन्यवाद दीप, वो पूरी डिटेल्स दर्शकों के सामने रखने के लिए।